तो हेलो गाइस, स्वागत है आपके एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel teams always win में। तो आज की इस वीडियो में हम मैच बात करने जा रहे हैं IPL 2024 match number 16 Delhi Capitals versus Kolkata Knight Riders. कहाँ पे खेला जाएगा ये मैच? खेला जाएगा Rajasekhara Reddy A C A B T C stadium Visakhapatnam में, ठीक है। तो इस मै-, इस वीडियो में हम इस मैच की पूरा analysis करने वाले हैं। एंड में आपको देने वाला हूँ एक प्यारी सी ड्रीम इलेवन की टीम, जो कि फाइनल नहीं होगी। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी। Telegram Channel ज्वाइन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी वीडियो एंड तक देख लेना भाई, क्योंकि वीडियो में बहुत ही अच्छे analysis हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ कि कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, कौन से प्लेयर को ग्रैंड लीग में लेना है, स्मॉल लीग में लेना है। बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो Telegram Channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। Telegram Channel पे बहुत ही फ़ायदे हैं भाई, Free Giveaways मिलते हैं, Free Teams मिलेंगी आपको, मैच की अपडेट जैसे टॉस अपडेट आनी होती है, फाइनल सभी कुछ वहीं पे आता है, ठीक है। ग्रैंड लीग की टीम्स आती हैं हर मैच की, बाकी मैचेस कवर, कवर होते हैं। बहुत ही फ़ायदा होगा आपको Telegram Channel ज्वाइन करने पे। ऑलरेडी 61,000 के ऊपर मेंबर्स हैं, आप भी पार्ट बन जाइए। अभी के अभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक मिल जाएगा, मिस मत करना। Telegram Channel ज्वाइन करना, कभी पछताओगे नहीं, बहुत ही अच्छी विनिंग करने लगोगे ड्रीम इलेवन पे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले भाई आपके फ़ायदे की बात कर लेते हैं। तो भाई Vision 11 पे आपको पचास हज़ार रुपये का Free गिव मिल जाएगा, ठीक है, जो कि आज का मुकाबला दिल्ली वर्सेस कोलकाता है। उसमें आपको करना कुछ नहीं, आपको सिंपली वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना, Vision 11 का लिंक मिलेगा, डाउनलोड कर लेना, रेफर कोड डालना ड्रीम टू विन टू डालना, वन टू वाला टू, ठीक है। उसमें से आपको एक तो हमारे रेफर कोड से रजिस्टर करोगे तो आपको बोनस मिल जाएगा पाँच सौ रुपये तक का, ठीक है। उसके बाद भाई यहाँ पे गिवेज डेली आते हैं, आपके पास पैसे नहीं है ना कहीं, तो भाई ज़ीरो रुपये एंट्री फीस के साथ पचास हज़ार रुपये का गिव आप डेली खेल सकते हो। तो भाई मिस मत करना, बहुत ही अच्छा चांस है, अच्छी विनिंग होती है, अच्छा प्रॉफिट होता है Vision 11 पे भाई, बहुत ही कमाल का प्रॉफिट होता है, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, एक बार खेल के ट्राई करो। बहुत ही कम एंट्री फीस है, बहुत ही कम कंपटीशन है, ग्रैंड लीग भी आसानी से जीत सकते हो। तो मेरा रिकमेंडेशन यही है कि अगर आप फैंटेसी खेलते हो, इन्वेस्ट करते हो, पैसा वेस्ट मत करो कहीं और, Vision 11 पे आ जाओ और पैसे को दुगना करो, ठीक है। यही बात करूँगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। तो भाई सबसे पहले ग्राउंड की बात कर लेते हैं, भाई पिच की बात करेंगे तो देखो भाई यहाँ पे ना एक अच्छा विकेट देखने को मिलता है, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आपको कैसा देखने को मिलता है कि बैट्समैनों के लिए भाई अच्छा रहता है, ठीक है, अच्छा बाउंस से आता है बॉल, अच्छा पेस से आता है, ठीक है। कंसिस्टेंटली अच्छा शॉट प्ले, स्ट्रॉन्ग प्ले होता है, जो कि बैट्समैन अच्छे शॉट्स खेल सकते हैं, ठीक है। बाकी स्पिनर भी थोड़ा गेम में आते हैं, बट देखेंगे कि रात का मैच है उस वजह से ड्यू आता है, तो स्पिनर्स को गेम से थोड़ा दूरी रखता है ये ग्राउंड, ठीक है। तो ये यहाँ पे रहता है। बाकी देखो फाइनल पिच रिपोर्ट है वो तो आपको ड्रीम सॉरी अपने Telegram Channel पे मिल ही जाएगी, क्योंकि फाइनल पिच रिपोर्ट मैच के आधा पौना घंटा पहले आती है, तो उसके बेसिस पे हम पिच जज पिच जज करते हैं। आपको पिच का फोटो भी भेज देता हूँ, पिच के बारे में बता भी देता हूँ, तो उससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाती है टीम बनाने में। इसलिए बोलता हूँ Telegram Channel ज्वाइन करके रख लो। तो भाई फिलहाल के लिए पिच हम ये मान के चलते हैं कि बैट्समैनों के लिए फेवरेबल है और थोड़ा विकेट टेकिंग गेंदबाज जो कि स्पेशली डेथ में गेंदबाजी करते हैं उन पर फोकस कर सकते हैं, बाकी बैट्समैनों को ज़्यादा लेके चलेंगे। तो भैया ग्राउंड स्टैट्स की बात कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देखोगे भाई चौदह मैचेस में एवरेज स्कोर 160 है, बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड दोनों ऑलमोस्ट सेम ही रहा है, तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। बाकी स्कोरिंग पैटर्न देखोगे तो भाई एक सौ सत्तर, एक सौ वन एटी नाइन तीन बार बना, ठीक है, छः बार यहाँ पे बिलो 150 बना है, तो ये बात ध्यान रखना। बट जैसा कि मैं बोलता होता हूँ कि भाई जो कि डोमेस्टिक लीग्स होती हैं ना, तो उसमें ज़्यादातर बैटिंग फेवरेबल फेवरेबल रहता है। और इस आईपीएल में हमने देखा भी है कि काफ़ी विकटें जाती हैं, उसके बाद भी 170-80 बन जाता है, ठीक है, नीचे आके बैट्समैन बनाए जाते हैं। तो ये बात ध्यान में रखना कि थोड़ा सा बैट्समैनों को फेवर ज़रूर से हर जगह मिलता है। उसके बाद रिसेंट मैचेस की बात करूँगा, आप देखोगे भाई DC vs CSK, जैसा कि मैं बोल रहा था 191 बना, पेसर्स को विकटें मिली, ठीक है। उसके पहले ऑस्ट्रेलिया ने 208 बनाया, इंडिया ने आसानी से चेज़ कर लिया। सेकंड इनिंग में ज़्यादा विकटें गिरी, ठीक है। इंडिया और साउथ अफ्रीका, इंडिया ने फिर से 180 बनाया था ऑलमोस्ट भाई, ठीक है। पेसर्स को आठ विकटें मिली, स्पिनर्स को छः, तो विकेट दोनों को मिल रहे हैं, ये बात ध्यान में रखना। उसके बाद डीसी और सीएस का मैच था जिसमें स्पिनर्स और पेसर्स दोनों को विकटें मिली थी, पेसर्स को छः, स्पिनर्स को सात। तो भाई विकटें मिल रही हैं, दोनों को मिल रही हैं, बट रात का मैच है तो हो सकता है थोड़ा सा स्पिनर्स गेम से बाहर रहें, बट स्पिनर्स विकेट टेकर्स होते हैं, ये बात ध्यान में रखना। बाकी फाइनल पिच रिपोर्ट जो आएगी उसके अकॉर्डिंग हम जजमेंट कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड की। बत्तीस मैच खेले गए हैं जिसमें से पंद्रह जीते हैं दिल्ली कैपिटल्स और सोलह मैच जीते हैं केकेआर ने। तो नो रिजल्ट एक था, ठीक है। तो भाई रिसेंट फॉर्म देखोगे तो भाई दोनों टीम्स यहाँ पे जीत के आ रही हैं। बाकी दिल्ली ने तीन मैचेस हारे हैं और केकेआर ने दो मैचेस हारे हैं। अच्छे फॉर्म में चल रही है केकेआर, दिल्ली थोड़ा लटकरा रही है, बट लास्ट मैच जीत के आ रहे हैं। तो अभी last head to head match की बात करूंगा तो भाई देखो केकेआर ने 146 बनाए, दिल्ली कैपिटल्स ने चेज कर लिया था। नीतीश राणा ने राणा ने यहाँ पे 30 रन किए थे। एंड्रे रसल का परफॉर्मेंस है। सुनील नारायण जो कि ओपन कर रहा है, बेस्ट कैप्टन की वाइस कैप्टन की ऑप्शन है। वरुण चक्रवर्ती की विकेट थी। डेविड वार्नर लास्ट मैच में भी अच्छा करा, पृथ्वी शॉ ने भी लास्ट मैच में फोर्टी करे, अच्छा परफॉर्मेंस था टॉप ऑर्डर का। अक्षर पटेल की था यहाँ पे। खलील अहमद ने तीन विकटें निकाली थी, कुलदीप यादव ने चार विकटें निकाली निकाली थी। उसके बाद भाई अगर आपको याद होगा खलील अहमद लास्ट मैच में भी man of the match performance दे के आ रहे हैं, तो अच्छे कॉन्फिडेंस में होंगे, इन प्लेयर्स पे ध्यान रख सकते हो। और टीम की बात करें तो एक बैलेंस टीम आपको दिख रही है जो कि ड्रीम टीम थी last head to head match में। उसके पहले के हेड टू हेड मैच देखो तो भाई के के ने वन ट्वेंटी सेवन बनाए, दिल्ली ने फिर से वन ट्वेंटी एट बनाए। विकटें पे ध्यान रखो, विकटें इस मैच में भी सोलह गिरी हैं। आंद्रे रसल फिर से नाम आया, वरुण चक्रवर्ती फिर से नाम आया, डेविड वार्नर फिर से इनका नाम आया, ठीक है, अक्षर पटेल फिर से, कुलदीप यादव फिर से, ईशांत शर्मा जो कि इंजर्ड ही हैं। बाकी एनरिक नॉक है, लास्ट मैच उतना अच्छा नहीं गया बट ठीक ठाक, मतलब ठीक ठाक क्या भाई, बहुत ही तगड़े बॉलर हैं, विकटें निकाल के दे सकते हैं।
तो आगे बात करेंगे भाई डायरेक्टली कोलकाता की प्लेइंग इलेवन पे। पहले बात करते हैं भाई फिलिप सॉल्ट, सुनील नारायण दोनों बहुत ही ताबड़तोड़ ओपनिंग ओपनर्स अच्छी ओपनिंग करके जा रहे हैं। लास्ट मैच में सुनील नारायण ने भाई सैंतालीस रन करे और फिलिप सॉल्ट कंसिस्टेंटली तीस पैंतीस तीस पचास करते जा रहे हैं, ठीक है। तो अच्छे पिक्स हैं, ओपनिंग काफ़ी खतरनाक है। उसके बाद वेंकटेश अय्यर जिन्होंने लास्ट मैच में पचास करा है, तो भाई टॉप ऑर्डर इनका अच्छा चल रहा है, ठीक है। और उसके बाद भाई फिनिशर भी बहुत अच्छा, तो एक बड़ा स्कोर ये टीम आसानी से खड़ा कर सकते हो, क्योंकि आप देखोगे फिनिशर में देखो रिंकू रिंकू सिंह है, रमनदीप सिंह है, एंद्रे रसल है, ठीक है, बहुत ही अच्छा फिनिशर है। ऊपर से भी यहाँ पे ताबड़तोड़ बैटिंग है, तो ये टीम कभी भी अच्छा स्कोर बड़ा स्कोर करके दे सकती है। उसके बाद बॉलिंग में अनुकूल रॉय हैं, मिचेल स्टार्क हैं, काफ़ी महंगे पड़ रहे हैं, विकेट अभी तक मिली नहीं है। हर्षित राणा कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे हैं, ड्रीम इलेवन के हिसाब से अच्छे पिक हैं। वरुण चक्रवर्ती रख सकते हो, ठीक है, बॉलिंग थोड़ी उतनी अच्छी नहीं चल रही है, डगमगा रही है थोड़ी, ठीक है, वो देखना पड़ेगा। वरुण चक्रवर्ती एक विकेट टेकिंग गेंदबाज है, ज़रूर से ट्राई कर सकते हो, स्पेशली ग्रैंड लीग में कैप्टन बना के। उसके बाद बेंच और इम्पैक्ट प्लेयर्स आप देख सकते हो, सुयश शर्मा आ जाते हैं मोस्टली, बाकी देखते हैं कौन आएगा। चेतन साकरी हैं, मनीष पांडे हैं, रघुवंशी है, ठीक है, नीतीश राणा, देखना पड़ेगा कौन सा प्लेयर आएगा, सिचुएशन के अकॉर्डिंग कोई भी आ सकता है। तो अब बात कर लेते हैं प्लेयर स्टैट्स की। भाई Philip Salt head to head venue record available नहीं है। सुनील नारायण की बात करेंगे भाई, ठीक है, 132 रन 21 इनिंग में, 22 विकेटें हैं, बॉलिंग से अच्छा बैटिंग ऊपर कर रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट पिक है। वेंकटेश अय्यर पाँच इनिंग में तिरपन तिरानवे रन, श्रेयस अय्यर का भाई एवरेज 48 का दो इनिंग ही खेले हैं, बाईस के एवरेज वेन्यू पे। रिंकू सिंह यहाँ पे एक फिनिशर है, तो अच्छे पिक हैं। ग्रैंड लीग में स्मॉल लीग में अवॉइड करके चल सकते हैं, सेम एज रमनदीप सिंह। रमनदीप सिंह को अगर बॉलिंग कराते हैं तो और इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, क्योंकि विकेट निकाल सकते हैं, एक अच्छे प्लेयर हैं और फिनिशिंग भी अच्छी करते हैं। उसके बाद Andre Russell captaincy vice captaincy का बेस्ट ऑप्शन। अनुकूल रॉय है, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। मिचेल स्टार्क उतना फॉर्म में नहीं चल रहे हैं, तो एक डिफरेंशियल पिक चल सकते हैं, क्योंकि कम सिलेक्शन परसेंट शायद होगी इनकी। हर्षित राणा कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे हैं, ले सकते हो। वरुण चक्रवर्ती एक बहुत ही अच्छे शानदार ग्रैंड लीग के ऑप्शन है, जरूर से ग्रैंड लीग में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे देना, हमेशा से विकेट टेक कर रहे हैं, ठीक है, विकेटें निकाल के देते हैं जब ज़रूरत होती है, तो स्मॉल लीग में भी एक अच्छी डिफरेंशियल पिक हो सकती है। वरुण चक्रवर्ती को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, हरगिज़ नहीं भूलना, ठीक है, ज़रूर से ट्राई कर लेना। उसके बाद बात करेंगे डायरेक्टली दिल्ली कैपिटल्स की। डेविड वार्नर भाई अच्छा कर रहे हैं कंसिस्टेंटली, ठीक है, लास्ट मैच में पचास करके आ रहे हैं। पृथ्वी शॉ लास्ट मैच में खिलाया गया था, उसके पहले खेल नहीं रहे थे, फोर्टी थ्री अच्छा परफॉर्मेंस है। ऋषभ पंत इक्यावन करे, अच्छा लास्ट में मार के गए, ठीक है, टॉप के अच्छा कर रहे हैं। उसके बाद मिचेल मार्श है, ठीक है, उतना ज़्यादा नहीं कर रहे पर अट्ठारह बीस अठारह बीस चल रहा है। ट्रिस्टन स्टब्स एक मैच में फोर्टी फोर not out. Abhishek Porel इन्होंने एक मैच में अच्छा करा था जब इन्हें बुलाया गया था इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पे। अक्षर पटेल है, विकेट टेकर गेंदबाज है, ट्राई कर सकते हो। मुकेश कुमार है, लास्ट मैच में तीन विकेटें।
एनरिक नोकिया उतना विकेट नहीं निकाल पाए लास्ट मैच में, थोड़ा महंगे भी साबित हुए। रसिक कलाम है, खेलेंगे नहीं खेलेंगे देखते हैं। खलील अहमद है, लास्ट मैच में मैन ऑफ the match की परफॉर्मेंस ही एक अच्छे पिक है। हेड टू हेड में भी हमने देखा था कि इनका नाम दोनों मैचेस में आया था और इसके अलावा मैं नाम आया था डेविड वार्नर का, तो ट्राई कर सकते हो। बाकी मिचेल मार्श वगैरह एक डिफरेंशियल पिक बन सकती है, वहीं पर ट्रिस्टन स्टब्स ग्रैंड लीग में ऑप्शन बन जाएंगे। बेंच प्लेयर्स ईशांत शर्मा इंजर्ड है, कुलदीप यादव आएंगे मोस्ट प्रोबेबली, ललित यादव हैं, प्रवीण दुबे हैं, सुमित कुमार, इनमें से कोई भी आ सकता है। अगर जाहिर रिचर्डसन चाहते हैं खेलना तो खिला सकते हैं इनको एनरिक नोकिया की जगह, बट वैसा होगा नहीं, बहुत ही कम चांसेस है। बाकी इनमें से जो भी आएगा पता लग जाएगा। प्लेयर स्टैट्स की बात करेंगे, डेविड वार्नर का 44 का एवरेज है हेड टू हेड में, बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन 50 का वेन्यू पे। पृथ्वी शॉ का भी सेम बहुत ही अच्छा एवरेज है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस है। ऋषभ पंत का ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है। मिचेल मार्श का आप देखोगे उतना खास परफॉर्मेंस नहीं है। ट्रिस्टन स्टब्स का ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है, वहीं पे अभिषेक पोरल का भी आपको ज़्यादा रिकॉर्ड देखने को मिलेगा नहीं। डेविड वार्नर, पृथ्वी शॉ, ये दोनों इंपॉर्टेंट पिक्स रह सकते हैं क्योंकि हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस है, रिसेंट मैच में भी अच्छा करके आ रहे हैं, अच्छे कॉन्फिडेंस में होंगे। ऋषभ पंत भी एक अच्छी ऑप्शन है अगर ऊपर बैटिंग करते हैं। उसके बाद अक्षर पटेल तेरह विकटें हेड टू हेड में, वेन्यू पे तीन विकटें। मुकेश कुमार तीन विकटें वेन्यू पे, ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं है। एनरिक नोकिया का हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, ठीक है। रासिक सलाम का भी ज़्यादा कुछ है नहीं रिकॉर्ड। खलील अहमद चार इनिंग में सात विकटें, दो इनिंग में पाँच विकटें। खलील अहमद एक विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं, ज़रूर से हम ट्राई कर सकते हैं इनको अपनी टीम में। ग्रैंड लीग में एक आधी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के दावेदार भी हो सकते हैं क्योंकि भाई लेफ्ट आर्म हमेशा से विकटें निकाल के देता है। उसके बाद बात करते हैं भाई प्लेयर्स बैटल की। डेविड वार्नर भाई, ठीक है, नारायण के सामने भाई बहुत ही अच्छा खेल रहे हैं क्योंकि 108 बॉल में सिर्फ दो बार आउट हुए हैं, 242 रन करके। 49 बॉल में 85 रन, रसल के खिलाफ भी अच्छा खेल रहे हैं। वरुण चक्रवर्ती ने थोड़ा तंग करा बोल सकते हैं, दो विकटें निकाली हैं। अनुकूल रॉय स्टार्क ने एक बार आउट करा है, चौबीस बॉल में ज़्यादा रन नहीं दिए हैं। पृथ्वी शॉ, ठीक है, इनका स्ट्रगल है वरुण चक्रवर्ती के अगेंस्ट, मैंने जैसा कि बोला 25 बॉल में तीन बार इन्हें भी आउट करा, बाकी प्लेयर्स के सामने ज़्यादा कुछ नहीं है। और उसके बाद नारायण, ठीक है, मिचेल मार्श ने, मिचेल मार्श भी आप देखोगे तो स्टार्क के सामने ही दो बार आउट हुए हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है। मुजीब के सामने आउट हुए हैं। बाकी ऋषभ पंत की बात करूंगा भाई, नारायण ने एक बार आउट करा ऋषभ पंत को बट पचपन बॉल में। रसल ने भाई तीन बार ज़रूर से आउट करा बीस बॉल में, ताबड़तोड़ बैटिंग भी करी है। वरुण चक्रवर्ती ने भी एक बार आउट किया, तो आप देखोगे बार बार वरुण चक्रवर्ती का नाम आ रहा है। वरुण चक्रवर्ती को ज़रूर से ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छी पिक बन जाएगी स्पेशली ग्रैंड लीग में। के के आर की टीम की बात करेंगे तो भाई सुनील नारायण, ठीक है, खलील अहमद ने दो बार आउट करा, फिर से मैं बता रहा हूँ विकेट टेकिंग गेंदबाज ट्राई कर सकते हो। नोकिया ने भी भाई आठ बॉल में दो बार आउट कर रखा है। उसके बाद कुलदीप ने भी तीन बॉल में दो बार चलता किया, तो सुनील नारायण का काफ़ी स्ट्रगल है। वेंकटेश अय्यर को देखोगे तो भाई खलील अहमद ने एक बार आउट किया तीन बॉल में, ठीक है। नोकिया ने एक बॉल एक चौदह बॉल में एक बार आउट किया, बाकी ईशांत शर्मा ने भी एक बार आउट किया। खलील अहमद ने भाई श्रेयस अय्यर को भी आउट करा, ठीक है, ज़्यादा रन नहीं दिए। बाकी के सामने ठीक ठाक रिकॉर्ड है। आंद्रे रसल को देखोगे तो भाई इनका नौके के सामने 25 बॉल में 28 रन है, थोड़ा बाउंसर से स्ट्रगल कर सकते हैं, बट अपने दिन पे किसी को भी छक्के मार सकते हैं, ऐसा प्लेयर है। और कुलदीप यादव ने भी बांध के रखा है आंद्रे रसल को, तो देखोगे, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं, इसलिए आंद्रे रसल एक इंपॉर्टेंट पिक रह जाती है। तो आगे बात करेंगे भाई हमारी इस मैच में क्या ड्रीम इलेवन की टीम रह सकती है। फिर से याद दिला दूँ, फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम Telegram Channel पे आएगी। Telegram Channel का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी जाइए ज्वाइन कर लीजिए। तो जैसा कि मैंने बोला के के आर की बॉलिंग उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही है, तो भाई ऋषभ पंत को लिया, फिलिप सॉल्ट को लिया, डेविड वार्नर है मेरे पास, ठीक है, वेंक श्रेयस अय्यर है, Rinku Singh, Venkatesh Iyer, Andre Russell, Sunil Narine, Axar Patel, Mukesh Kumar और खलील अहमद। तो इनमें से भाई चेंजेस कुछ होंगे, ठीक है। पृथ्वी शाह को मैं ट्राई कर सकता हूँ अपनी टीम में इंक्लूड करने का अगर खेलते हैं, ठीक है। उसके बाद वेंकटेश अय्यर एक ऑप्शन बन जाएंगे मेरे पास, बाकी डिफरेंशियल पिक वगैरह आपके सामने रख रखी है। तो भाई फिर से याद दिला दूँ, फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम के लिए Telegram Channel ज्वाइन करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good luck and good bye. एक लाइक करते ज़रूर जाना, बाय।